हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Jankari Mitra पर। दोस्तों जी, आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं पेंशनधारियों को लेकर। जी हाँ दोस्तों, पेंशनधारियों को बहुत बड़ा झटका लगने जा रहा है। जी हाँ, अगर इस महीने में आपने ये तीन कार्य नहीं किए तो आपकी पेंशन जो है बंद हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, पेंशनधारी चाहे वो राज्य सरकार से जिनको पेंशन मिल रही है या केंद्र सरकार से जिनको पेंशन मिल रही है, ये वीडियो उनके लिए है। वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आपने ये तीन कार्य नहीं किए तो आपकी पेंशन जो है बंद हो जाएगी। तो चलिए फिर बात करते हैं वो तीन कार्य ऐसे कौन से हैं जिन्हें इसी महीने में करना ज़रूरी है। अगर आपको भी पेंशन मिलती है, चाहे वो वृद्धावस्था पेंशन हो, चाहे विडो पेंशन हो, विकलांग पेंशन हो, केंद्र सरकार से भी आपको पेंशन मिल रही है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो का एंड तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें ताकि ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इस महीने के अंत तक जल्दी तीन कार्य करें वरना पेंशन रुक सकती है आपकी। चलिए आगे बात कर लेते हैं। राज्य या केंद्र सरकार की तरफ से विधवा पेंशन, दिव्यांग पेंशन और वृद्धावस्था pension scheme का लाभ मिल रहा है तो आपको इन बड़ी अपडेटों के बारे में जानकारी होनी चाहिए, वरना आपकी एक मामूली सी गलती की वजह से जो है आपकी पेंशन जो है बंद हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपकी एक गलती की वजह से आपकी पेंशन बंद हो सकती है। पेंशन न्यूज़ में आपको बता देता हूँ जो अपडेट आ रही है और जो न्यूज़ आ रही है, लाखों लोगों की पेंशन हमेशा हमेशा के लिए बंद कर कर दी गई है। पेंशन पोर्टल से विधवा, दिव्यांग, वृद्धावस्था और किसान जो पेंशन ले रहे हैं उनका नाम हटाया जा चुका है। सरकार की तरफ से पेंशनरों को अंतिम मौका दिया जा रहा है। अब सरकार पेंशन के नियमों में बड़े बदलाव करने जा रही है। तो आगे पर बात करने वाले हैं कि सरकार क्या बड़े बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं एक जनवरी 2023 से। जी हाँ दोस्तों, सरकार जो है पेंशन नियमों में बड़े बदलाव करने जा रही है। वो क्या बदलाव हैं चलिए मैं आपको बता देता हूँ, और वो कौन से तीन कार्य हैं जो आपको करने चाहिए वरना आपकी पेंशन बंद हो जाएगी। सबसे फर्स्ट कार्य की अपन बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो है, सबसे पहले अगर आपने अभी तक हमने पेंशन का भौतिक सत्यापन नहीं करवाया है तो वह करवा लीजिए। भौतिक सत्यापन करवाने के लिए आपको जन सुविधा केंद्र या सीएससी केंद्र या ई मित्र पर जाकर जो है आप भौतिक सत्यापन करवा सकते हैं, जहां पर आपकी अपनी फिंगरप्रिंट फिंगर से बायोमेट्रिक कर कर ऑनलाइन ई के वाई सी को जो है आपको करवाना होगा। यह कराने से सरकार को मालूम हो जाता है कि आपकी पात्र हैं और सही तरीके से पेंशन का लाभ ले रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक भौतिक सत्यापन नहीं करवाया है तो अपना भौतिक सत्यापन करवा लीजिए, क्योंकि जिन्होंने अपना भौतिक सत्यापन इकतीस दिसंबर तक नहीं करवाएंगे सरकार उनकी जो है पेंशन बंद कर देगी। ई के वाई सी यानी भौतिक सत्यापन अगर उन्होंने नहीं करवाया तो चाहे आपको राज्य या केंद्र सरकार कोई सी भी पेंशन मिल रही हो तो वो आपकी बंद हो जाएगी। दूसरी ओर मैं बात कर लेता हूँ, दूसरा काम आपको क्या करना चाहिए।
दूसरा, जिन पेंशनधारों ने अभी तक अपने बैंक में जाकर अपनी ई के वाई सी नहीं करवाई है, जल्द से जल्द वह करा लीजिए, जिसके लिए आपको बैंक में Aadhaar card, PAN card, mobile number की जीरोक्स कॉपी अपने सिग्नेचर करके जमा करानी होती है। इतना करने से आपके बैंक से पैसे का लेन देन जारी रखने नहीं करते हैं तो बैंक से कोई भी पैसा आपको नहीं निकाल पाएंगे। देखिए दोस्तों, अगर आपने अपने बैंक अकाउंट में अभी तक आपने अपने बैंक में जो है अपना आधार कार्ड, जन आधार कार्ड और मोबाइल नंबर नहीं दिए हैं तो आप अपने बैंक में ये चीज़ें सभी जमा करवा दें ताकि बैंक से जो है आपकी ई के वाई सी अपडेट करी जाए और बैंक को पता रहे कि ये खाता चालू है, इससे लेन देन किया जा रहा है। और जो मैं आपको बता दूं, तीसरा काम जो अगर अभी तक आपने काफ़ी लंबे समय हो गया है और आपने अपनी पेंशन या जिस भी अकाउंट में आपकी पेंशन आती है उससे कोई लेन देन नहीं किया गया है तो आप उससे कुछ भी पैसे या तो जमा कीजिए या निकालिए, कुछ भी उससे लेन देन चालू कीजिए, वरना आपकी जो है पेंशन जो है इकतीस दिसंबर के बाद बंद हो जाएगी। क्योंकि जिन खातों में लेन देन नहीं होता है बैंक उसमें कोई भी पैसा ना तो आता है और ना फिर आप उससे निकाल सकते हैं। अगर लंबे समय तक आपने उससे पैसा नहीं निकाला है तो आपको उसमें लेन देन शुरू करना होगा। साथ ही साथ अपने बैंक में भी जाकर आप ई के वाई सी करवाएं, अपने documents Aadhaar card, PAN card और अपने मोबाइल नंबर वहां पर जमा करवाएं, अपने अकाउंट में जो है मोबाइल नंबर अपडेट करवाएं और साथ ही साथ आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर अपडेट होने चाहिए आपके, जैसे कि ओटीपी के माध्यम से आपको बैंक द्वारा भी सारी सूचना समय-समय पर दे दी जाए। तो दोस्तों ये कुछ काम है जो आपको इकतीस दिसंबर से पहले करने पड़ेंगे, वरना आपकी जो है पेंशन बंद हो सकती है। सबसे पहला काम तो अगर आपने भौतिक सत्यापन नहीं करवाया है तो अपना भौतिक सत्यापन करवाइए। आपका जो ईयरली वेरिफिकेशन होता है वो आप इकतीस दिसंबर से पहले ईयरली वेरिफिकेशन करवाइए। साथ ही साथ अपने बैंक खाते में लेन देन, अगर आप काफ़ी टाइम से लेन देन नहीं कर रहे हैं तो वो लेन देन चालू करवाइए, बैंक से जो है लेन देन शुरू करिए। अगर अकाउंट बैंक बंद कर देता है तो उसमें आपकी पेंशन नहीं जाएगी। साथ ही साथ अगर आप अभी तक आपने बैंक में जो है अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड से अपने अकाउंट को लिंक नहीं करवाया तो अपने आधार कार्ड बैंक अकाउंट से लिंक करवाइए, आधार कार्ड और पैन कार्ड से लिंक करवाइए। साथ ही साथ उसमें मोबाइल नंबर भी जुड़वाइए, बैंक में जाकर भी अपनी ई के वाई सी अपडेट करवाइए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो इकतीस दिसंबर के बाद जो है आपकी पेंशन रोक दी जाएगी। तो ये तीन बड़ी अपडेट थी कि पेंशनधारियों को बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि सरकार जो है धीरे धीरे नियमों में बदलाव कर रही है और आगे आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकता है कि एक जनवरी के बाद जो है बड़े बदलाव हो सकते हैं। तो इकतीस दिसंबर से पहले आपको ये तीनों कार्य करवाने होंगे, नहीं आपकी पेंशन जो है बंद हो सकती है, चाहे वो आप राज्य सरकार हो चाहे केंद्र सरकार की कोई भी pension yojana से आप जुड़े हुए हों तो आपको ये कार्य जरूर करने चाहिए। साथ ही साथ और ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्दी आपको वीडियो मिलने वाली है कि किन राज्यों में जो है आपकी 1 जनवरी से पेंशन बढ़ने वाली है। सभी राज्यों को मैं आपको डिटेल देने वाला हूं, जिन राज्यों में सरकार जो है 2023 की स्टार्टिंग में पेंशन बढ़ाने चाह रही है, चाहे वो वृद्धावस्था पेंशन हो चाहे विकलांग पेंशन हो, सभी की जो है वीडियो आपको जल्दी चैनल पर मिलने वाली है। तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ आपको मिलती रहे। इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, सभी के पास इंफॉर्मेशन शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, thank you for watching.